नमस्कार मैं सुनीता अपने इजी किचन रेश्पी में आपका स्वागत करती हूँ आज मैं आपके लिए लेके हूँ चीज सेंड्विच की रेश्पी जो छट पर बन जाती है खाने में बहुत ही तेश्टी तो स्टार्ट करते हैं अपनी नए रेश्पी सबस्ते पहले हम लेंगे चार आलो यह जो अगले में het overcome सिल्का उतार लिया है ये मीप्यम साइज करें जिसरेसे के एक भी जट्ली न रहे है तो सारे आलो को कद्दू कर लेतेरnia है है हमन guidelines 4 अलो को ट्डू कस कर लिए рядом आभ हम इस्समें डाल देंगे प्यास यहामें 2-3 चमच प्याज को छोटा छोटा करके डालेंगे यहामेंने 4 चमच प्याज डाल दिए एक छोटे चाईची की टमाटर को भी तरह से बारीक बारीक करती है जोंख ** गदा चाल च्ली फ्लेक्स बच्चो को इसका सवाद ब्हुत पसंद आताra अगर आपके पास हो तो यी डालना ना हो तो इसके बिगद्भिज़ अब बना सकते हैं अब डालेंगे स्वादनसार नमक अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे यह मैंने सबको अच्छे से मिक्स कर दिया है यह हमारी फिलिंग द्यार है सेंड्विच बनाने के लिए आप चाहे तो इसके अंदर मोजरेला चीज भी डाल सकते हैं पर आज मैं चीज स्लाइस यूज कर रही हूं तो इसको हम रखते हैं साइड में अब लेते हैं ब्रेड तो टामाटर कैचप और इसको इस तरह से अच्छे से फिला देंगे अब दूसरी ब्रेड पर लगाएंगे हम हारी चटनी अब एक ब्रेड को रखते हैं साइड में अब इसमें लगाएंगे आलो की फिलिंग तो हमने इत्यार करके रखिए इसे अच्छे से बर देंगे अब हम इस पर रख देंगे चीज स्लाइस अब दूसरी ब्रेड को इस तहसे रख देंगे हलका सा प्रेस कर देंगे यह हमारी एक सेंडविच बन त्यार हो गयें. इसी तरही न मेरी आँ दूसरी बन लेते हैं यहां देखिए मैंने दो सेंडविच बना कर त्यार कर लेएं आप हम इस पर लगा देते हैं घी आप च्छाए तो इस पर बटर्विस लगा सकते हैं यह आपकी अब चलते हैं इनको सेख लेते हैं यहां हमने गेस पर एक तवा रखा है तवा हमारा गरम हो गया है तो आप रखेंगे अपने सैंड्वीच को दूसरे सैंड्वीच को भी रख देते हैं और इसपे एक प्लेट रख देंगे साथ में रख देंगे वेट जिससे की चारो तर्फ से हमारी ब्रैड अच्छे से सीख जाए यहां हम अपनी ब्रैड को चेक कर लेते हैं यहां हमारी ब्रैड ने चीज़े सीख गई है तो उपर भी हम घी लगा देते अब इनको पलट लेते हैं अब इनको ऐसे ही सिखने देंगे यहां हम सेंड्वीच को चेक कर लेते हैं हमारे नीची से भी सेंड्वीच दिख गए तो आप हम इनको निकाल लेंगे इस देखिए हमारा चीज सेंड्वीच बनकर त्यार हो गए हम इनको कटिंक कर लेते हैं कटिंक अब अपने साब से जैसा चाय वैसा काट लें हम दूसरा भी काट लेते हैं हम देखिए हमने सभी सेंड्वीच बनाकर त्यार कर लें आप चाहे तो बच्चों के टिफिन में दें या ब्रेक्पास्ट में दें या साम की छोटी मोटी भूप के लिए नहीं है यह है